नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे जब भी आपका पशु जहर खाता है या जहरीला घास कभी-कभी खा लेता है, घासों में भी जहर होता है या कभी फूड पॉइजन हो जाता है तो आपको बहुत कम टाइम में पशु को इलाज करना रहता है। तो कुछ ही घंटे टाइम बचता है, उसके अंदर आपको पशु को इलाज करना होगा। तो सबसे पहले जो है, जब भी आपका पशु जहर खाता है तो हमें कुछ ही घंटों के अंदर हमें ये लक्षण देखने को मिलते हैं, जिसमें सबसे पहले पशु को पेट दर्द, ज़बरदस्त पेट दर्द होता है और पशु के मांसपेशी में कपकपी होता है, पेट में सूजन हो जाता है, आफरा हो जाता है और गैस बन जाता है, मुँह से लार गिरता है, पशु दांत में कपकपी होती है, पशु के लार गिर गिरते रहते हैं, पशु दांत कटकटाता रहता है। ये लक्षण हमें पशु में जब जहर होता है तब दिखाई पड़ता है। कई बार पशु को बदबूदार दस्त भी होता है और कई बार बच, उसके बच्चे को आफरा भी आ जाता है तो मुंह से लार गिरती रहती है। इलाज है, सबसे पहले ये लक्षण अगर पशु को दिखाई पड़ा तो जितना हो सके उसे ठंडे पानी से नहलाएं, जितना हो सके ठंडा पानी से उसके शरीर के ऊपर डालें, क्योंकि इससे सबसे ज़्यादा प्रभाव इसका जो है मस्तिष्क पर पड़ता है। जहर का तो पशु को नमक मिक्स करके पानी दें, बड़े पशु को 100 ग्राम और छोटे पशु को 10 से 20 ग्राम। इससे जो है वो दस्त होने से वो जो जहर निकलने का चांस ज़्यादा रहता है। तो ट्रीटमेंट करें। neet सेरा कंपनी का आता है, उसे 300 ml देना है दिन में 3 बार, तो आ, कुछ हद तक ठीक हो जाएगा। शुरुआती स्टेज में अगर है तो KOL L KOL L company केलस कंपनी का आता है और KOL L देना है 500 ml 3 बार दिन भर में, तो ठीक हो जाएगा। और सोडियम थायोसल्फेट, थायोसल्फेट पाउडर आता है, आ, उसे जो है गाय को देना है, जिससे वो डिसेंट्री या उल्टी करेगा। तो सोडियम थायोसल्फेट पाउडर आता है 20 ग्राम, सोडियम थायोसल्फेट पाउडर 20 ग्राम लेना है और 100 ml डिजिटल वाटर के साथ घोलना है और उसे एनएस के साथ चढ़ाना है। आई आईवी रूट में दे सकते हैं। और साथ ही जब बहुत ज़्यादा जहर हो जाए तो एन एस के साथ इसे ज़रूर चढ़ाना है दोस्तों। और ध्यान रखें कि अगर इससे भी ठीक नहीं हो रहा है आपको तो आगे जो है एक प्राकृतिक इलाज भी कर सकते हैं। फिर भी यदि कोई चिकित्सक ना मिले तो जितना हो सके ठंडा पानी शरीर के ऊपर डालते रहें। कोयला होता है, उसे प्राकृतिक इलाज में इसे कोयला को बारीक पीसकर 100 से 150 ग्राम कोयला ले लें और पानी के साथ मिला दें। नमक का पानी मिलाकर पशु का वोमिटिंग या उल्टी करवा सकते हैं। अगर ऐसा कोई साल्ट जिसके अंदर सोडियम थायोसल्फेट का मात्रा ज़्यादा होता है तो पशु को लाकर दे सकते हैं और सोडियम थायोसल्फेट से उल्टी या दस्त करवा सकते हैं, जिससे वोमिटिंग करवाएं, जिससे कि उसका जहर कम हो शरीर से। और एक अंग्रेजी दवाई है, इलाज है, एटीपी लेना है, T H T R O tetropine sulphate injection है, आईपी है, टेट्रा एटीपी है, T T R O P I N E tetropine, S U L P H A T sul sulphate injection है। इसे I am आई वी दोनों रूट से लगा सकते हैं। छोटे बच्चे को 50 एम एल और बड़े पशु को 100 एम एल देना है। एन एस पानी वाला बोतल में डालकर चढ़ाना है। दूसरा है vet cap V E T A C E P H plus, Cargill company का है और इसमें कॉम्बिनेशन है, जो भी कॉम्बिनेशन है उसको इसको एटीपी के साथ देना है और भेट केयर कंपनी का है। यदि पशु के I am और ए आई वी दोनों रूट से लगा सकते हैं। 20 एम एल लगाना है बड़े पशु को। और एवलिन भेट तीसरा है, A V I L I N V E T Avilin vet है, इंजेक्शन है और आई I P 10 से 15 एम एल बड़े पशु को लगा सकते हैं। एम एस डी कंपनी का है, I am मांसपेशिया में लगा सकते हैं। और ये तीनों को देना है, एवलिन और भेट कैप प्लस और एटीपी टेट्रोपेन सल्फेट और भेट कैप प्लस और एवलिन भेट, ये तीनों को आप कॉम्बिनेशन में दे सकते हैं। डेक्सा मेथा सोडियम फास्फेट इंजेक्शन है D E X A M E T H S O D I U M P H O S P H A T phosphate injection है I P भेट जायडस कंपनी का है, पाँच एम एल पशु को लगाना है। नोट, गाभिन पशु को डेक्सा नहीं लगाना है, डेक्सामेथा सोडियम नहीं लगाना है। बच्चा को डैमेज कर सकता है, छोटे बच्चे को अगर जहर खाया तो उसको भी नहीं लगाना है। पशु जहर खा जाए तो जहर का क्या हम, हमें लक्षण दिखाई देते हैं, उसके लक्षण पशु में दिखाई पड़ता है। पॉइजन कई प्रकार के हो सकते हैं। फसल पर कीटनाशक दवाई खा गया है या घास चूहा मारने या जू चीचड़ मारने वाला दवाई खा लेता है या कभी-कभी घास भी जहरीला हो जाता है, तो इन सब के वजह से कभी बरसात के मौसम में घासें जहरीला हो जाती है, वो खाने से या जिनोरा या ज्वार खाने से भी कभी-कभी वो गर्मी में जहरीला हो जाता है। तो इन सबसे जहर का प्रकोप होता है और उन्हें बचाएं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा तरीका लिखा हुआ है कैसे दवाई करना है, तो आप देख के कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।